अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें दंगल प्ले ऐप।
हे भोलेनाथ, अब आप ही हमें रास्ता दिखाइए। हमारे पति और हमारी बच्ची को वापस लाने का रास्ता दिखाइए भोलेनाथ। उस चुड़ैल ने उन दोनों को चंद्रमा पर भेज दिया है। अगर वो धरती पर किसी भी कोने में होते ना, तो हम उन्हें वापस लेकर आते, लेकिन हम चंद्रमा से उन्हें कैसे लौटा कर लाए? हे भोलेनाथ, चंद्रमा का वास तो आपके मस्तक पर है ना। हम जानते हैं केवल आप ही हमें सही राह दिखा सकते हैं। आप ही हमारे परिवार को बचाने में हमारी सहायता कर सकते हैं। हे पार्वती माँ, आप भी तो एक स्त्री हैं, एक पत्नी है, एक माँ है। आप तो हमारा दर्द समझ सकती हैं ना। आप समझाइए ना भोलेनाथ को कि वो हमारी मदद करे। माँ, हमारी पुकार सुनिए।
पापा, सब क्या हो रहा है? मुझे बहुत डर लग रहा है, मुझे घर जाना है।
चिंता मत करो, हम जल्दी जल्दी माँ के पास वापस जाएंगे। और ये प्रॉमिस आपके पापा का।
वादा तो कर दिया, लेकिन जाए तो जाए कैसे?
आपको हमारे परिवार को लौटाना होगा भोलेनाथ। हमारी पुकार सुननी होगी। भोलेनाथ, हमें रास्ता दिखाइए।
पार्वती माँ, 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 हमारे पति, हमारे बेटी, माँ बहुत दूर चले गए हमसे। माँ, आप और भोलेनाथ तो जो चाहे कर सकते हैं ना, आप तो सर्वशक्तिशाली हैं। फिर हमारी मदद कीजिए ना माँ। भोलेनाथ हमारी पुकार सुने ना सुने, मगर आपका कहा कभी अनसुना नहीं कर सकते। हाँ, आप उनसे कहिए ना कि चंद्रमा को धरती पर भेज दे, ताकि हम अपने पति को, अपनी बच्ची को वापस अपने पास ला सके।
मैं तुम्हारी पीड़ा समझती हूँ पारो, मगर इस बार जो मांग तुमने रखी है वो मेरे तो क्या, स्वयं प्रभु के हाथ में भी नहीं है। चंद्रमा को धरती पर लाना सृष्टि के नियमों के विरुद्ध है।
लेकिन माँ, मोहिनी ने तो।
एक बार ऐसा करके मोहिनी ने पृथ्वी पर प्रलय का संकेत ला दिया है, अब दोबारा ऐसा नहीं हो सकता।
माँ की बहुत याद आ रही है, वो मुझे कितने प्यार से सुलाती थी।
ठीक है, आज आपको पापा सुलाएंगे। हाँ, आंखें बंद करो।
फिर आप ही बताइए माँ, हम देव और बुलबुल को वापस धरती पर कैसे लाएं?
अपनी पारो को मैं अच्छे से जानती हूँ, वो कभी हार नहीं मान सकती। एक बार जो कुछ ठान लो तो उसे पूरा करके रहती हो।
कसम है हमें भोलेनाथ की, अपने देव और अपनी बुलबुल को हम वापस लेकर आएंगे, चाहे उसके लिए हमें कुछ भी क्यों ना करना पड़े। जय भोलेनाथ।
अरे नहीं नहीं, उन्हें चोट लगी है, नीचे नहीं उतार सकते।
बुलबुल बेटा, आप ठीक तो है ना? बुलबुल बेटा उठो ना बेटा।
माँ, माँ तो हमसे बहुत दूर है। पापा, पापा प्यास लग रही है,
बेटा चांद पे तो
प्लीज पापा कुछ करो ना, प्लीज।
अब बुलबुल के लिए चांद पर पानी कैसे लेकर आऊं? ठीक है बेटा, चलो चलो बेटा।
आज पूरे देश के लिए गर्व का दिन है। भारत की नई सैटेलाइट चांद पर पहुंचने के लिए तैयार है। बस कुछ समय का इंतजार। सैटेलाइट लॉन्च होते ही हमारे हिंदुस्तान का नाम पूरे आसमान में रोशन होगा।
भारतीय समय के अनुसार ठीक 9:57 पर सैटेलाइट को लॉन्च किया जाएगा।
2 मिनट, ये भोलेनाथ, बस 2 मिनट बचे हैं। अपने परिवार को बचाने का बस यही एक रास्ता बाकी है पारो।
पापा,
ये गर्मी क्यों लग रही है?
पापा, मैं और नहीं चल सकती, मेरा गला सूख रहा है।
हाँ चलो बेटा, आगे चल के देखते हैं।
पानी।
बुलबुल रुको बेटा। बुलबुल,
पापा,
बुलबुल,
पापा,
बुलबुल,
पापा, पापा,
बुलबुल, बुलबुल बेटा,
All system ready.
System ready sir.
Temperature check.
Temperature is okay sir.
Engine start.
Engine fire.
देव और बुलबुल को बचाने के लिए हमें ये करना होगा।
बुलबुल बेटा कहाँ हो तुम?
पापा,
बेटा आप ठीक हो ना? बेटा चिंता मत करो, मैं आ रहा हूं।
पापा,
हिलना मत, जहां पर भी वहीं रहना प्लीज। क्या करो, अब एक ही रास्ता है।
पापा, पापा, आप हो क्या?
बुलबुल बेटा घबराना मत, पापा आ गए। हाँ बेटा तुम ठीक हो ना?
पापा, मुझे बहुत डर लग रहा है, आप कहाँ हो?
बुलबुल बेटा चिंता मत करो, मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं। हाँ बुलबुल
पापा,
बेटा,
पापा,
बुलबुल बेटा घबराओ मत, पापा आ गए। आपको चोट तो नहीं लगी ना?
पापा, ये कैसी जगह है? मुझे डर लग रहा है, मुझे घर जाना है पापा।
सुनो, कुछ नहीं होगा, हम जल्दी घर जाएंगे। हाँ।
देखिए इश्क की दास्तान नागमणि सोमवार से शनिवार रात 9:30 बजे दंगल प्ले ऐप पर।